हेलो एवरीवन विल्कम बाक तो मैं चैनल ताइम मैनेजमेंट एक ऐसा प्रॉसेस है जिसे हम चीजों को प्लान और और अर्गनाईज करते हैं गुद ताइम मैनेजमेंट आपको स्मार्ट बनाता है हम सबके पास 24 आर्ज होते हैं तो कैसे कुछ लोगों के लिए ये बहुत होते हैं और कुछ के लिए कम पड़ जाते हैं जिससे वो अपने ज़रूरी काम भी पूरे नहीं कर पाते तो देर इस नो डिफरेंस बिट्वीन टाइम मैनेजमेंट एंड स्मार्टनेस जिसको टाइम मैनेज करना आ गया वो स्मार्ट है सबसे पहले अपने डेली चोर्ज की एक लिस्ट बनाएं और उसकी आगे टाइम सेटल करें कि आप किस काम को कितना टाइम देना चाहते हैं और देखें कि आपकी लिस्ट में कि फिटनस कौन से नंबर पे आती है मेरी लिस्ट की बात करें तो फिटनस टॉप पे आती है So take your house works as your salaried job तो कई बर हम कहते हैं कि इतनी energy कहां से लेके आएं कि इतना सारा काम करने की तो just think हमारे husbands, working women या फिर हमारे बच्चे सभी डेली अपने अपनी वोग प्लेस पे जाते हैं और तीन से चार घंटे काम करने के बाद उन्हें एक ब्रेक मिलता है तो हम भी है सो सकते हैं कि यह हमारे वोग प्लेस है जहां हमें शायद थोड़ा सा उनसे जादा 5-6 आज काम करना पड़ेगा जिसमें हमारी fitness routine भी आती है तो उसके बाद हम एक long break लेंगे और एक break के बाद फिर से हम काम पे लग जाएंगे तो चलिए पर आज मैं आपके साथ शेयर कर रहे हूं अपनी routine जिसमें कि मेरा workout प्लस मेरे house works में कैसे manage करती हूं सब आता है nobody is perfect, I am also not perfect तो situation के हिसाब से schedule काम करने के change होते रहते हैं तो I hope ये video आपको थोड़ी से help तो करेगी चीज़ों को organize करने में अगर आपको थोड़ी से भी help करें तो please hit on like button और अगर आप मेरे channel पे नए हैं तो subscribe करना मत भूलिएगा और subscribe करने के साथ ही एक bell button भी है उसे click कर दे ताकि आपको मेरे नए वीडियो की notifications मिलती रहे कुछ लोग weekly meal plan करते हैं मैंने भी try किया था बट वो practical नहीं था so weekly तो नहीं बट कल पूरा दिन क्या बनेगा वो मैं एक रात पहले ही सोच लेती हूं अगर आप listing कर सकें तो और भी अच्छा तो यहां मैं भिंडी की सबजी काट रही हूं सुबा टिफन्स के लिए और जो बचेगी वो breakfast के काम भी आ जाती है भिंडी तो मैंने कट कर ली थी लेकिन बेटे ने आके कहा कि वो सुबा टिफन में दही सैंड्विच लेके जाना चाहता है तो फिर मेरे हस्बन वेजिस कट कर रहे हैं और यहां दही को मैंने चन्नी में डालके रख दिया है नीचे बर्तन रख दिया है तांकि इसका पूरा पानी निकल जाए और ऐसे में इसको फ्रिज में रख दूँगी और यह वेजिस हैं जो हस्बन ने कट की हैं कैपसिकम है यह सारी येलो ग्रीन एंड रेड सुबा यहां वहां टिफन ढूंडने से अच्छा है कि आप उनको वाश करके किसी एक ही जगा पे रख दें ताकि वो अच्छे से सुबा ड्राय हो जाएं और आपको यूज करने में असानी रहे लंच के लिए राजमा मैंने भिगो दिये हैं और दहीं जमा दिया है और जो लोग मुझे रेगलर फॉलो करते हैं वो जानते हैं कि मैं रात को ही किचन क्लीन करके सोती हूं तो सुबा जब आप उठते हो तो आपकी आँखों को बहुत रिलैक्स मिलता है मॉर्निंग मेरी हो जाती है फाइव ओकलॉक और फाइव टॉन्टी से पहले पहले मैं आ जाती हूं अपने योगा मैट पे हमेशा योग मैं बाहर ही करती हूं लेकिन आज क्योंकि मुझे वीडियो बनानी थी और अभी सनराइज नहीं हुआ है तो इसलिए आज मैं अंदर कर रही हूं जब मैं intense workout करती हूँ तो योग और प्राणायाम क्यों? क्योंकि fitness दो तरह की होती है, physical और mental और प्राणायाम आपके internal organs पे काम करता है, ये आपको mental strength देता है 40 to 45 minutes का ये routine मुझे जो energy देता है, वो मैं explain नहीं कर सकती आप deep breathe करते हैं, और जितनी oxygen आप पूरे दिन में consume नहीं करते, उतने 45 minutes के इस session में consume कर लेते हैं प्राणायाम आपकी body की हर nerve के end तक oxygen पहुंचाता है, और आपकी body उर्जा से भर जाती है के सकते हैं, और खनायाम आपकीast का एक एक रिर में का भ 같은데 मैं है हुआ है प्राणा में प्रीब के कि अ य nos दोख को के चाइब है करदे हुआ है अगर आप भी ट्राय करेंगे तो आपको पता चलेगा कि आपकी बोड़ी आपका माइंड कितना रिलाक्स बीड करता है At last, for at least 10 to 15 रिर्स, you should do meditation Meditation एक ऐसी स्टेज है जिसमें हमारी बोड़ी और माइंड दोनों कुछ नहीं कर रहे होते आपकी brain में किसी तरह की कोई thought नहीं जलनी चाहिए यह process ऐसा है जब आप start करते हैं तो practice करने थोड़ा time लग जाता है thoughts बार-बार वापिस आते हैं लेकिन जैसे यसे आप practice करते हैं आप mentally बहुत strong बन जाते हैं meditation आप बैठ के भी कर सकते हैं या फिर शवासन में लेट के भी अपनी पूरी बोड़ी को ढिला छोड़ दें और concentrate करें अपनी सांस पे योग करने से पहले मैं अपना lemon water ले चुकी हूँ अब kitchen में आनवे सबसे पहला काम जो मैं करती हूँ वो करती हूँ जो पहले रात को दो के रखी थी उनको अपनी जगा पर सटल कर देती हूँ ताइम हो गया है 610 जो हमारी हॉल की घड़ी है वो 10 मिनट्स आगे रखी हुई है हमने तो इस घड़ी पर टाइम आप देख सकते हैं 620 अब मुझे रेडी करने हैं टिफिन तो उसके लिए पहले और टमेटोज और चिलीज भी इसी में रखे होते हैं तो एक साइट पर बना रही हूँ मैं भिंडी की सब्जी दूसरे साइट पर पापा के लिए चाय बन रही है सब्जी कोई भी एक मौनिंग में थोड़ी सी बना ही लेती हूँ सैंड्विचीज वगरा पापा पसंद नहीं करते हैं अगर आप सुबा लेट उठते हो तो आपका काम पैंडिंग होता चला जाता है और इरिटेशन बढ़ती चली जाती है लेकिन अगर आप टाइमली उठते हो तो बॉड़ी में एनर्जी भी होती है और सुस्ती भी दूर भाग चुकी होती है जैसे कि मुझे अब उठे हुए डियर घंटा होने वाला है तो मैं फासली काम कर सकती हूं और साथ साथ में किचन भी क्लीन करती जा रही हूं जितने बरतन मैंने यूज किये हैं उनको साथ साथ वाश कर दूँगी सकते हैं आप सबजी भी रडी है चाए भी तयार है और दोनों बचों के टिफन्स भी मैंने रडी कर दिये हैं और बेकफास में मोस्ली स्मूदी ही पीते हैं तो स्मूदी भी मैंने रडी कर दिये हैं और आपना टाइम देख सकते हैं हौल की घड़ी पे टाइम हो गया है सा और मेरी मोबाइल पर टाइम है 6.52 लॉंड्री में डिली नहीं करती हूं आल्टरने डेस पर ही करती हूं तो आज की रूटीन में लॉंड्री भी शामिल है करना मेरा पैशन है जब तक अच्छे से पसीना नहीं निकल जाता मुझे मज़ा नहीं आता लाइफ में आप कितना भी बड़ा गोल सेट कर लें उसे अचीव भी कर लें बाट इंजॉय नहीं कर सकते अगर हैल्थ अच्छी नहीं है तो कुछ लोग कहते हैं कि एनरजी नहीं होती काम करने से उतनी एनरजी डिप्लीट नहीं होती जितनी स्ट्रेस लेने से होती है प्रॉब्लम्स हमारी जिंदगी का एक पार्ट है प्रॉब्लम्स के उपर ज़्यादा सोचने से प्रॉब्लम्स सॉल्व नहीं होती प्रॉब्लम्स के सिलूशन निकालने पड़ते हैं एक्सरसाइज करने के बाद एकदम से शावट तो नहीं लेती हूँ क्योंकि अभी मुझे क्लीनिंग भी करनी है तो जस्ट टीशिट चेंज कर लेती हूँ और अपना फेस वाश कर लेती हूँ जब तक मेरा वोकाउट डन हुआ तब तक मेरे कपड़े भी धुल गए और अब बस सबने को सुखने डाल दूँगी वैसे ये वहला काम जो है वह जातर ममा ही करते हैं पर आजकल उनकी एपसंस में मुझे करना बढ़ रहा है बस तक्रीबन यही टाइम होता है डेली हमारा ब्रेकफास्ट करने का तो अब मैं किचन में आ गई हूँ बाकी सब के लिए ब्रेकफास्ट बना रहें के लिए तो सैंड्विचिस बन रहे हैं मेरे लिए और मेरे हस्बन के लिए और पापा के लिए बना रही हूं मैं चपातिया और ये रहा मेरा आज का प्रेकफास्ट दो सैंड्विचिस कुछ आलमंड्स और एक बॉइल एग वन कप अफ मिल्क तो बस ब्रेकफास्ट के बाद अपहले डिशिस क्लीन करूंगी और किचिन क्लीन करूंगी उसके बाद हाउस क्लिनिंग का काम शुरू करूंगी प्रेकफास्ट बनाना ब्रेकफास्ट करना और किचिन क्लीन करने मुझे टाइम लग जाता है पूरा एक घंटा तो अभी आप टाइम देख सकते हैं हो गया 9.30 और उधर हॉल की घड़ी पर आपको टाइम दिखेगा 9.40 इली मेरी हाउस क्लीन की रूटीन क्या है वो मैं आपको पूरा इस वीडियो में नहीं दिखाऊंगी मेरे चैनल पर उससे रिलेटर एक वीडियो है जिसका लिक में डिक्स्क्रिप्शन ब्रॉक्स में आपको दे दूँगी और इस वीडियो के एंट में स्कीन पर भी वो वीडियो आपको शो हो जाएगी आप देख सकते हैं आप सब के सुजेशन्स थे कि मुझे वाश्रूम सबसे लास्ट में क्लीन करना चाहिए तो मैंने बड़ी खुशी से आप सब की बात मान ली है और आ बार लेने टाइम हो गया 10.47 डेली जादा कोई मेक अप में नहीं करती हूं सिंपल संस्क्रीन लगाती हूं फेस पे और मौश्राज का इस्तेमाल में जादा करती हूं तो फर्स प्रेक लेने से पहले ये मेरा लास्ट काम है लंच बनाऊंगी उसके बाद मैं लॉंग ब्रेक लूंगी तो टाइम भी देख लेते हैं अब गड़ी में टाइम हो गया है 11.16 और हॉल की घड़ी अब चेक कर सकते हैं उसमें टाइम हो गया है 11.27 अगर आपकी किच इसरी पर तवा चड़ाया है 4-5 चपातियां भी बनाऊंगी और फोर्थ बर्नर पर आप देख सकते हैं मिल्क रखा है मैंने हस्बन मेरे चाय नहीं पीते हैं शाम को ऑफिस में तो उनको दूद बना के देती हूं लाइची पावडर डालके और साथ ही जैगरी पावडर ड रहते हैं सुबा से तो अगर आप चीजों को प्लान करके चलते हैं और अपने काम को टार्गेट बनाके चलते हैं तो हर काम टाइमली खतम हो जाता है आपकी मर्जी है कि अगर आप बीच में थोड़ा थोड़ा प्रेक लेना चाहें तो वो भी कर सकते हैं मैं पूरा काम खत करती हूं फिर यहां आके मैं जो चाहे करूं अपनी बुक रिडिंग करूं कोई मूवी देखूं यूट्यूब का कोई काम करूं या नैप ले सकती हूं डेड़ बजे एक बार नीचे जाती हूं लंच करने के लिए और बस फिर उपर आ जाती हूं तीन बजे के बाद बेटा आता है उसके साथ 10-15 मिनट बात करती हूं फिर वो अपना लंच करता है और फिर उसके बाद में फ्री हूं तो ये था मेरा टाइम मैनेजमेंट जिसमें मेरी फिटनेस रूटीन भी आती है और मेरे हाउस वक्त भी शामिल है शीयू इन नेक्स वीडियो तिल देन बाई टे है और देन भी स oben खबियो तो ये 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 लिए बात करता है और मेरा टाइमेर लाग इनल वा सवक probation कर दिक हिन सता है gotta एध म